हाई गाईज, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होँगे मैं भी हच्छे हूँ आज cleaning का video लेकर आई हूँ self cleaning है folding है, कपड़े का and home cleaning है तो I hope आप लोगों के लिए घ्लफफुल रहेगा और पसंद भी आएगा पसंद आएगा तो πिया करना है चैनल को सब्सक्राइब पढ़ लेना और बिल को भी बजा देना ताकि मेरे वीडियो को नटीफ के साना तो पहुंसती रहे और कॉमेंट करना सेर ज्यादा ज्यादा हो सके कर देना तो इसी साथ चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज मैं थोड़ा बीच वाला सेल्फ के वल साफ करूँगी मैं थोड़ा थोड़ा साफ करूँगी मैं कठा साफ करती हूँ तो मैं ठक जाती हूँ और थोड़ा थोड़ा साफ करती हूँ तो नहीं ठकती हूँ पूरा जो फी रहता है, चीट वगाइरा उनका परफ्यूम, उनकी चावी उनका जो भी समान रहता है, सब यहीं पिलाके रखते हैं, तो इसके लिए थोड़ा सा गंदा हो जाता है और बच्चे भी कोई एक जन रखता है जहां पर समानों आप बच्चे तो जानते हैं तो मेरा बेटा भी कुछ भी पाता है तो इहीं पे लागे रख देता है तो इसके लिए मुझे क्लीनिंग करनी पड़ी है कि गाउं भी जान कर रही हूं तो मेरा क्लीनिंग सुरू हो गया है और मेरे बेटी आई है पूछने कि ममा में कुछ हिल्प चाहिए तो मैंने का जो चाहिए मैं बताऊंगी तो क्या है ना समान कुछ भी रहता है तो यहां वहां रहता है तो इसको अपनी जगह पर रखने के लिए बच्चों कि वही जब लगे तो गूला लऊंगी तो वही सब कर रही हूं और यह नारील का तेल है अज कर हम लो है पने बेटे को नारील का तेल लगा रहीया है कि dani searching उगली सील में पता नेkol этим दो तो गर्मी को वह यह नारील तिल ठंडा होता है तो इसको लगाने से हो सकता है अराम भी मिल रहा है तो उसके लिए यूज कर रहे हैं हम लोग और अगर आप लोग को नारियो के वपर बताएगा में अप्रोफटा शेयर कर दोंगी तो यहां पे सब समान में पोच पोच के रखती हूं तो मैंने एक टावल है वो टावल मेंने फाड के रख लिया है और कई टुकड़े हुआ है तो फिर मैंने फोल्ड करके रखती हूं यह मुझे काम लगता है तो एक टुकडा निकाल के उसको घीला करके उसे पोच के फिर दूल के अच्छे से वाश करके रख देती हूं और यह देखिए यह मैं बोल रहे हुँ बेटिक इसको लेकर जाओ रखो क्योंकि इसको ना फेक ना है तो मेरे मिश्टर जी बोले फेको मत इसको इसमें का मेरे प पूरा इकठा हो जाएगा मिल जाएगा सब उसके बाद हो मेरा बेटा भूंकि आ गया है कर लोंगी सब और यह मैं कूदने करीव ने लाई थी पतानी क्यों कमर में दर्द सुर हो गया तो मैंने बंद कर दिया है तो ओल्मस्ट मेरा कंप्लीट होई गया है तो वही सब में कर रहे हूं और बताइएगा आप लोगो को वीडियो अप लोग को कैसा लगा और मेरा क्लीनिंग तो ओल्मस्ट होई गया है अब आप लोग देखिए और इंजॉय कीजिए मिलती हूं मैं थोड़ी दिर में तब तक के लिए बाई हुआ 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 है हुआ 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 ह झाल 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 मिलती हम फिर एक नए वीडियो में और भीना स्किप किये हुए वीडियो को पूरा वाच कीजेगा थैंक यू फोर वाचिंग गाईज बबबाई झाल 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 झाल